वेलकम बैक हाउस प्लान 24 फीट बाई 40 फीट जो की टोटल 960 स्क्वाइर फीट में बनाया गया है कम्प्लीटली लॉंग सेप स्क्वाइर में है जिसमें की हमने 3 भी अच्च के और साथ में एक पार्किंग बाइक के लिए और और फसलिटी जो रिक्वाइर्मेंट होता है एक हाउस का बनाया गया है यह प्रूपर डिजाइन एक सस्क्राइबर का है जुन्होंने कमेंट में अल डिटेल मेंशन करा था आप भी चाहते हो तो कमेंट में अपना डिटेल्स प्रवाइड कर दीजेगा आ आउटरवाल की बात करें तो कम्प्लीट आउटरवाल फाइव इंच रखा गया है यह हमारी आउटरवाल हो जाएगी कम्प्लीट ली आउटरवाल फाइव इंच रखा गया और पाटिशन वाल भी फाइव इंच रखा गया यह आप रेड कलर से कम्प्लीट आउटरवाल हम यह विंडो की स्पेस मार्क कर देंगे ताकि आप इजली आइदेंटिफाइ कर सके कि कौन सा स्पेस हमारा विंडो के लिए रखा गया है यह मारी बेड्रून की स्पेस हो जाएगी पाटिशन वाल भी फाइव इंच रखा गया है कम्प्लीट वीडियो के लास्ट में हम डिसकस करेंगे इसमें टोटल कितनी पिलर यूज होगी और इसकी टोटल कंस्ट्रक्शन कोस्ट क्या होगा सारा कुछ हम डिटेल में तो वीडियो में इंड तक बने रहेगा यह मारी कम्प्लीट स्टेर वाली पार्ट हो जाएगी जो कि पार्टिशन वाल हमारा फाइव इंच का हो जाएगा यहां एक बेड्रूम कीचन के साथ और यहां एक बेड्रूम लिविंग एरिया रखा गया है विंडो की बात करें तो कम्प्लीट विंडो यहां पर यलो कलर से मार्क कर देते हैं यह मारी OTS के स्पेस हो जाएगी विंडो आप अपने नेवर अपनिंग स्पेस के हिसाब से डिजाइन भी कर सकते हैं तो यह आपके मोडिफिकेशन पर डिपेंड करता है बस में एक आरिया दिया गया है यह क किचन की स्लैब हो जाएगी कम्प्लीट कीचन ओपन रखा गया है और डिटेल की बात करें तो यहां एक विंडो आप रख सकते हैं यह मारी OTS हो जाएगी एक विंडो आप यहां रख सकते हैं एक विंडो यहां एक विंडो यहां और यह मारी एक विंडो पार्किंग रिया डिटेल्स में देख लेते थी अमारी मैन स्पेस हो जाएगी जो कि कम्प्लीटली उपन रहेगा एज पार्किंग आप यूज कर सकते हैं जो कि इस साइट से 11 feet और इस साइट से 6 feet की हो जाएगी तो यह हमारी 11 by 6 feet का ओपन स्पेस हो जाएगा पर्च के तर फॉर्मेट में आप यूज कर सकते हैं और यह हमारी 1 step हो जाएगी आप चाहे तो इसे प्रवाइड कर सकते हैं जस्ट बाद अमारा यह living area हो जाएगा जो कि completely main bedroom और main house of depart से separate रखा गया है तो यह हमारी living room हो जाएगी जो कि 10 feet by 11 feet का design किया गया काफी लार्ज स्पेस है जिसमें कि आप 3 और 2 सिंगल सीटर सोफा यूज कर सकते हैं और यह हमारी यहाँ पे एक TV unit आप प्रवाइड कर सकते हैं पार्किंग बालक एरिया में जस्ट सामने हमने स्टेर वाला पार्ट रखा है यह स्टेर 3 feet width की हो जाएगी इस साइड से और यहाँ भी 3 feet जो किस तरह से मूब करके फर्स प्रोल पे चल लाएगा और एक बात आप स्टेर की नीचे वाले स्पेस को एजा स्टोरेज यूज कर सकते हैं यह में complete open space हमारा storage के format में यूज लेट प्लस बात हो जाएगी जो कि completely 5 feet by 8 feet का रखा गया है 5 feet इस साइड से और 8 feet इस साइड से काफ्य स्पेस है डोर इंसाइड ओपन हो जाएगा हमारा और यहाँ पे आप बैनिलेशन के लिए यहाँ पे OTS प्रोबाइड किया गया जो कि complete 2 feet का हो जाएगा और यह हमारी 4 feet कि यह एटाच लेट बात होगी इसकी बाद में डिटेल में देखेंगे अब हम इसकी किचन की बात करें तो की कीचन हमारी complete open रखा गया है जिसमें कि एक डाइनिंग टेवल इसी में एरंज किया गया जो कि 6-seater का हो जाएगा तो यह हमारी किचन हो जाएगी जो कि completely open हो जा करते हैं या फिर इस बेडरूम को तो हम यह पहले मास्टर बेडरूम की बात कर लें ति हमारी मास्टर बेडरूम हो जाएगी जो कि completely 10 feet by 11 feet का डिजाइन किया गया साथ में टच लेट बात हो जाएगी डोर इंसाइड ओपन हो जाएगा और यह मारी 4 feet by 8 feet का स्पेस हो जाए चा की डोर की साथ अप तो अटिरी feel by seven feet प्रोवाइड कर सकते इस में सकेंड बेडरूम की बात करो ही यहारी बेडरूम सेट हो जाएगी जो कि 10 feet इस साइड चेंद और 11 feet हो जाए गया यह मारी बेडरूम हो जाएगे 10 feet by 11 feet का डोर इंसाइड ऊपेन हो जाएगा 3 feet by 7 fit में आप सामने टीवी यूनिट और इस साड कैबिनेट या फिर आप सीटिंग के लिए भी अरंज कर सकते स्पेस काफी लार्जा स्पेस है यहां पर या अगर आप चाहे तो इसे कीड रूम फॉर्मेट में भी यूज कर सकते हैं तो यहां पर एक बेड यहां बेड फर्स्ट और इस वाल बेड को यहां पर डीटेल में देख लेते हैं तो यहां आप एक बेड अरणज कर सकते हैं और यहां फॉस्ट हो जाएगी और एक बेड आप यहां यूज कर सकते हैं यह बेड टू हो जागी तो हम एज़ा किड्स रूम भी कनवर्ट कर सकते हैं या फिर आप नॉर्मल बेड्रू के फॉर्मेर में भी यूज कर सकते हैं बेड्रूम थर्ड की बात करें तो यह हमारी सिमिलर 10 फिट बाई 11 फिट का हो जाएगा जो कि इस साइड से 10 फिट और इस साइड से 11 फिट रखा गया है और सामने एक आप टीव यूनिट और इस साइड कैबने आप एरंज कर सकते हैं अपने मोडिफिकेशन के हिसाब से और इंटेडियर के हिसाब से यह तो हमारी कंप्लीट ग्राउंड फ्लोर के रिजान होगई फर्स फ्लोर की बात करें तो स्टेर से आने के बाद इसके फॉर्मेट में यूज हो जाएगा और बाकी स्पेस सारा सिमलर रहेगा अगर आप एक किचन डाउन फ्लोर फ्रस्ट ग्राउंड फ्लोर पे रेंज करना चाहते हैं तो इसे आप एज रूम भी कंवर्ट कर सकते हैं तो यह मारी कंप्लीट ओपन स्पेस हो जाएगी औ और पार्टिशन वाल भी फाइव इंच रखा गया इसमें नमबर पिलर की बात करें तो वन टू थ्री फॉर फाइव शिक्स सेवन एट नाइन टैन लेवन ट्वेल थर्टीन फॉर्टीन फिप्टीन पिलर यूज कर सकते हैं पिलर के साइज की बात करें तमाया टैन इंच बाइट इंच का हो जाएगा इसकी हम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात करें तो कम्प्लीट हाउस को बनाने में ग्राउन फ्लोर को आपको एप्रक्स 15 लाक रिप्या लग जाएगा तिये कम्प्लीट हाउस प्लान जिसमें कि यह आउटर साइड अमारी टोटली साइड से 40 फ सब्सक्राइब कर लें थैंक्स फूर वाचिंग थैंक्यू